हेलो एवरीवन, आज हमने बनाई है एक बहुत ही फटाफट बन जाने वाली chocolatebarfi। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और बच्चे बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। एक तरह से ये chocolatefudge जैसी ही है, लेकिन ये फज नहीं है, ये उससे बिल्कुल डिफरेंट है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएँ। chocolatebarfi बनाने के लिए मैंने ली है यहाँ पर 100 ग्राम जितनी चॉकलेट। ये डार्क चॉकलेट है और इसे मैंने कट कर लिया है। उसके साथ ही मैंने लिया है आधा कप जितना कंडेंस मिल्क, आधा कप जितना Digestive biscuit का चूरा और 1/4 कप जितने ये मिक्स ड्राई फ्रूट है कटे हुए, इसमें बादाम, काजू और अखरोट तीनों हैं। उसके साथ ही मैंने लिया है आधा कप जितना काजू का पाउडर। इसे मैंने पल्स मोड पे पीस लिया है, तो इस तरह से इसका पाउडर बनाया है। और उसके साथ ही मैंने लिया है इसमें 1 चम्मच जितना बटर और 1 टेबलस्पून जितना कोको पाउडर और ये 3 टेबलस्पून जितना दूध और फिर आधा चम्मच हम लेंगे वनिला एसेंस। सबसे पहले हम बनाएंगे डार्क चॉकलेट का गनाश। इसके लिए मैं ये डार्क चॉकलेट है, इसको माइक्रोवेव में रख के और मेल्ट कर लूँगी। इसको मैं थर्टी थर्टी सेकेंड करके मेल्ट कर रही हूँ। अगर आप चाहे तो आप इसे डबल बॉयलर पे भी मेल्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये चॉकलेट मैंने मेल्ट कर ली है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दूध। इसमें मुझे 1 टेबलस्पून जितना दूध ऐड करना है। ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास गनाश बना हुआ रेडी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगे कि इसमें से ऑयल सेपरेट हो रहा है या चॉकलेट फटी-फटी हो रही है तो आप इसमें 1 छोटे चम्मच जितना दूध और ऐड कर दें तो ये ठीक हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह की एकदम शाइनिंग वाली कंसिस्टेंसी आ जाएगी इसमें। अब हम इसे साइड में रख देंगे और आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून कोको पाउडर और 1 टेबलस्पून जितना ही दूध। इसे हम मिक्स करेंगे। मैंने अभी यहाँ पर गैस चालू नहीं किया है। गैस चालू करने से पहले ही हमें ये प्रोसेस कर लेना है। हमें इसका एक पेस्ट बनाना है। पूरा 1 टेबलस्पून जितना दूध ऐड किया है मैंने इसमें। इस तरह से ये पेस्ट बन गया है इसका पूरा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कंडेंस मिल्क। ये मेरा होममेड कंडेंस मिल्क है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ही हमें गैस ऑन करना है।
इस तरह से ये पूरा मिक्स हो गया है। अब हम यहाँ पर गैस चालू करेंगे। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ बटर और इसे भी हमें इसमें मिक्स करना है। इसे हमें कंटिन्यू चलाना है क्योंकि हमने इसमें कडेन्स मिल्क डाला है। तो कडेन्स मिल्क को हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते हैं। इसे बटर के मेल्ट होने तक हमें गर्म करना है। जब इसमें बटर मेल्ट हो जाएगा और ये हल्का सा गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे ये काजू का पाउडर और biscuit का पाउडर। आप देख सकते हैं इसमें बटर मेल्ट हो गया है। अब मैं गैस एकदम धीरे कर रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ काजू का पाउडर और biscuit का पाउडर। इन दोनों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जितना वनीला emulsion. मेरे पास emulsion है तो मैं emulsion डाल रही हूँ, आप इसमें वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और अब मैंने गैस की फ्लेम मीडियम कर दी है और हमें इसे थिक होने तक पकाना है। ये इस तरह से एकदम थिक होने लग गया है, इसकी एक लोई जैसे बनने लग गई है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ जो चॉप किए हुए नट्स थे वो। ये सिर्फ पाँच ही मिनट में एकदम थिक हो जाता है। थोड़े से नट्स मैंने रखे हैं गार्निशिंग करने के लिए इस पर और इसे हम इसमें मिक्स कर देंगे। अब ये बिल्कुल थिक हो गया है इस तरह से, तो अब मैं गैस बंद कर दूंगी। ये इस तरह से एकदम थिक हो जाना चाहिए। यहाँ पर मैंने ली है ये एक ट्रे इस तरह की, इसमें मैं डाल रही हूँ इस मिक्सचर को और हम इसे इसमें सेट कर देंगे। मैंने इसे स्पैचुला से इस तरह से सेट कर दिया है। अगर ये सेट नहीं हो रहा है तो आप हल्का सा घी लगा के स्पैचुला पे और फिर भी इसको सेट कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर इसमें Digestive biscuit लिए हैं, आप मैरीगोल्ड भी ले सकते हैं। चॉकलेट biscuit का मैं इसलिए नहीं बोल रही हूँ क्योंकि चॉकलेट biscuit ऑलरेडी मीठे होते हैं और हमने इसमें condensed milk डाला है तो ये और ज़्यादा मीठा हो जाएगा। फिर मैं इस पर डाल रही हूँ ये गनाश जो हमने बना के रखा है। ये बिल्कुल थिक ही है। अगर आप इसका गनाश नहीं बनाना चाहते हैं और डायरेक्ट चॉकलेट मेल्ट करके लगाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन फिर वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है चॉकलेट फ्रिज में रखने के बाद में। और ये चॉकलेट, अ, गनाश जो है ये थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट रहता है। इस पर मैं डाल रही हूँ थोड़े से कटे हुए नट्स और चोको चिप्स। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसमें जो भी गार्निशिंग में डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं।
फिर इस पर हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो ये बाहर नहीं निकलेंगे इस तरह से। और अब मैं इसे फ्रिज में रखूँगी आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए। उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। ये सेट हो चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसके पीसेस कर लेंगे। वो आपको जैसे भी साइज़ चाहिए है उसके अकॉर्डिंग आप इसके छोटे बड़े टुकड़े कर सकते हैं। मैं इसके ज़्यादा बड़े नहीं कर रही हूँ, नॉर्मल साइज़ के ही कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये कितनी बढ़िया कटी है और कितनी अच्छी लग रही है। ये हमारी चॉकलेट बर्फ़ी बन के तैयार है। मैंने इस पर चॉकलेट गनाश बना के डाला है। आप चाहे तो आप इस पर चॉकलेट मेल्ट करके भी लगा सकते हैं, पर गनाश बना के डालने से इसमें शाइनिंग बहुत अच्छी आती है। आप देख सकते हैं ये कितनी बढ़िया बनी है और कितनी फटाफट भी। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ कि आपको ये कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.